Good morning students BA second year philosophy की क्लास में हम फ़र्स्ट पेपर पढ़ रहे हैं पश्चिमी दर्शन का इतिहास। और इस पेपर में हमने अभी हमारे सिलेबस का जो हिस्सा है, अनुभववादी दार्शनिक जॉन लॉक, उस पर चर्चा कर रहे हैं। पिछली क्लास में हमने ये देखा था कि जॉन लॉक के हिसाब से ज्ञान क्या है और ज्ञान जिससे बनता है, जो प्रत्यय कहलाते हैं, उन प्रत्ययों के विभिन्न प्रकारों के बारे में कल हमने अध्ययन किया था। आज हम ये देखेंगे कि ये प्रत्ययों के बीच जो संबंध है वो कितने तरीके का है, ज्ञान कितने तरीके का है, ज्ञान की वैधता भी एक टॉपिक है जॉन लॉक में, जिसे हमें जानना है कि किस ज्ञान को वैध मानेंगे, किसको वैध नहीं मानेंगे। इसके अलावा उन्होंने ज्ञान की सीमाओं की बात भी की है। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं कि और रिकॉल करने की कोशिश करते हैं कि जॉन लॉक ने ज्ञान की परिभाषा कैसे दी थी। जॉन लॉक ने कहा था कि दो प्रत्ययों के बीच में जो संबंध होता है, उस संबंध की संगति असंगति का प्रत्यक्ष ज्ञान है। मतलब दो प्रत्ययों का पारस्परिक संबंध कैसा है, पहली बात, और उस संबंध में संगति है या नहीं, इसको देखना ज्ञान है। मतलब अनुभव से हमको जो प्रत्यय मिलते हैं उनकी असंगति और संगति का बोध। तो सबसे महत्वपूर्ण हो गया दो प्रत्ययों के बीच में सबसे पहले तो हमें संबंध देखना है। तो हमें ये जानना भी जरूरी हो गया कि प्रत्ययों के बीच में संबंध कितने तरीके के होते हैं। पिछली क्लास में हमने ये देखा था कि प्रत्ययों के जो संबंध होता है उसमें वो कौन सी प्रक्रियाएँ होती है जो उन संबंधों को बनाती है, या एक तरीके से हम ये कह सकते हैं कि उसके माध्यम से हम प्रत्ययों के बीच में संबंध को जानते हैं। लेकिन संबंध कौन-कौन से होते हैं इसको हम आज जानेंगे। चार तरीके के संबंध जॉन लॉक ने बताए हैं, जिसमें से पहला संबंध है भेद और अभेद का संबंध। मतलब वस्तु या तो अभेद होगा उनमें, मतलब उनमें फर्क नहीं होगा, अंतर नहीं होगा, या फिर उनमें भेद होगा। मतलब जैसे आ, हरा लाल नहीं है, उन दोनों में फर्क है, भेद का संबंध हो गया। या फिर हरा हरा है, ये अभेद का संबंध हो गया, मतलब समानता का संबंध या असमानता का संबंध। इसके अलावा दो प्रत्ययों के बीच में संबंध का होना, अब वो संबंध कैसा है, वो कार्य कारण का संबंध हो सकता है कि पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है, ये कारण है, इसकी वजह से क्या होता है, दिन रात होते हैं। तो पृथ्वी का अपनी धुरी पर घूमना कारण है और कार्य क्या है, दिन रात होना। तो ऐसे कार्य कारण नियम है, ऐसे ही तादात्म्य का नियम होता है। ये वो संबंध है जो प्रत्ययों के बीच में होते हैं। इसके अलावा सह अस्तित्व का संबंध, सह अस्तित्व का संबंध मतलब हमें हमेशा कोई दो प्रत्यय एक साथ नज़र आए, लेकिन कोई एक दूसरे का कारण ना हो। मतलब ये प्रत्यय उसका कारण नहीं है और दूसरा प्रत्यय पहले प्रत्यय का कारण नहीं है। तो मतलब साथ होना, जिसे हम साचर्य कह सकते हैं या मैं कह सकती हूँ सह अस्तित्व भी कह सकते हैं, जहाँ पर वो साथ तो होंगे लेकिन एक दूसरे का कारण नहीं होंगे। जैसे सेब के बारे में हम जब भी सोचेंगे तो वो मीठा और लाल, ये दो ऐसी चीज़ें हैं जो सेब में साथ में होंगी, लेकिन सेब मीठा है, इसका कारण उसका लाल होना या फिर सेब लाल है, इस, इसलिए वो मीठा ही होगा, ये चीज़ें ज़रूरी नहीं है। चौथा संबंध होता है उनके बीच में यथार्थ सत्ता का संबंध मतलब जिन प्रत्ययों का ज्ञान मुझको हुआ, उसके अनुरूप बाह्य जगत में वस्तु है या नहीं, ये होता है यथार्थ सत्ता का ज्ञान। तो ये विभिन्न प्रकार के संबंध जो हम देखते हैं। अब अगला है कि ज्ञान कितने तरीके का जॉन लॉक ने माना है। जॉन लॉक ने जिस तरीके से तीन प्रकार के ज्ञान माने हैं, उनको बुद्धिवादियों ने भी स्वीकार किया है। लेकिन लॉक उनकी प्राप्ति का जो साधन है, वो अनुभव को बताकर बुद्धिवादियों के ज्ञान के प्रकार से अपने ज्ञान के प्रकार को भिन्न कर देता है। तो तीन तरीके के ज्ञान उसने माने हैं। एक ज्ञान है जिसे हम ये कह सकते हैं प्रातिभ ज्ञान, दूसरा ज्ञान उन्होंने माना है निर्देशनात्मक ज्ञान, और तीसरा ज्ञान उन्होंने बताया है संवेदनात्मक ज्ञान। तो जिसे पहला हम ज्ञान कहेंगे प्रातिभ ज्ञान, वो दो प्रत्ययों के बीच के संबंध का सीधा पता लगना प्रातिभ ज्ञान कहलाता है। मतलब इन दो प्रत्ययों के बीच में संबंध है, ये जानने के लिए हमें किसी तीसरे प्रत्यय की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, इसको कहेंगे प्रातिभ ज्ञान, या हम कह सकते हैं सीधा हमें पता चलता है। लेकिन ये सीधा हमें अंतर्दृष्टि, बौद्धिक अंतर्दृष्टि नहीं है, जैसे बुद्धिवादी कहते थे कि इंट्यूशन होती है, स्वतः पता चल जाता है। ये स्वतः तो पता चलता है, साक्षात ज्ञान तो होता है, इसको तो कहते ही प्रातिभ ज्ञान उसे जो साक्षात होता है, लेकिन ये होता अनुभव के माध्यम से है। दूसरा ज्ञान निर्देश, निर्देशनात्मक ज्ञान है, जिसके लिए ये कहा जाता है कि दो प्रत्ययों के बीच के संबंध का ज्ञान हमको तीसरे प्रत्यय की सहायता से जब होता है तो इसे निर्देशनात्मक किस्म का ज्ञान कहते हैं। जैसे गणित में होने वाला ज्ञान, जैसे पाइथागोरस प्रमेय है, उसका ज्ञान जब हमको होता है कि हमें अगर कर्ण की लंबाई निकालनी है तो हम आधार का और लंब का स्क्वायर करके जोड़ेंगे। कर्ण को जानना है, लेकिन इसके लिए सीधे दो प्रत्ययों की बजाय हमें तीसरे प्रत्यय योग का सहारा भी दोनों को जोड़ना पड़ेगा। इसे निर्देशनात्मक ज्ञान कहते हैं। इस तरीके का ज्ञान गणित में और लॉजिक में पाया जाता है। तीसरे तरीके का ज्ञान है संवेदनात्मक ज्ञान। संवेदनात्मक ज्ञान संवेदन और स्वयं संवेदन पर निर्भर है, इसीलिए इसमें अनिश्चयता होती है जॉन लॉक के अनुसार। इस ज्ञान की सीमा भी है। इसे एकदम सही नहीं मान सकते, लेकिन इस ज्ञान में नवीनता होती है। ये जॉन लॉक कहता है। तो ये संवेदनात्मक ज्ञान है जो संवेदन और स्वयं संवेदन, बाह्य जगत से मिलने वाले प्रत्यय और हमारे आंतरिक जगत से मिलने वाले प्रत्ययों पर निर्भर होता है। अब इसके बाद जॉन लॉक एक महत्वपूर्ण बात कहता है कि जितना ज्ञान हमको होता है उसमें से कितने ज्ञान को हम सही माने, मतलब कितने ज्ञान को हम वैध माने और किस ज्ञान को हम वैध ये नहीं कहें कि ये अवैध ज्ञान है। तो इसके लिए भी उसने ये बताया कि वैधता को उसने तीन आधारों पर बांट दिया कि ये तीन आधार है जिसके आधार पर आप तय कर सकते हैं कि ये ज्ञान जो मुझे हुआ ऑथेंटिक है, सही है, वैध है, या वो ज्ञान जो मुझे हुआ वो अनऑथेंटिक है, सही नहीं है। तो सबसे पहली जो आधार उसने बताया वो था यथार्थता का और अयथार्थता का ज्ञान। मतलब जब भी हमें बाह्य जगत से कोई ज्ञान होता है तो इस बाह्य जगत से होने वाला ज्ञान हमें प्रत्ययों के माध्यम से होता है, विचारों के माध्यम से होता है। और जब हम उसको समझने की कोशिश करते हैं या जब हम उसको बताने की कोशिश करते हैं तो उसके लिए हम कथनों का सहारा लेते हैं, भाषा का सहारा लेते हैं। तो ये कथन अगर उन प्रत्ययों के संवादी हैं, मतलब उन प्रत्ययों के बारे में एग्जैक्ट बता पा रहे हैं, तब तो हम ये कहेंगे कि वो जो ज्ञान हमको हुआ प्रत्ययों का वो वैध है, अन्यथा अवैध है। तो ये यथार्थता एक कसौटी है। अगली कसौटी है कि वो सत है और असत, इसके आधार पर हम तय करेंगे। ये कैसे पता चलेगा? वो ये कहते हैं कि जिन का हमको प्रत्यय मिलता है उनके अनुरूप कोई सत्ता होनी चाहिए। मतलब मान लीजिए मुझे लाल रंग का मीठेपन का प्रत्यय हो रहा है, तो इस लाल रंग और मीठेपन के प्रत्यय के अनुरूप सत्ता बाहर होनी चाहिए जिसे मैं सेब कह सकती हूँ, या हो सकता है मैं ना जानती हूँ। लेकिन जिसका मुझे, जिन प्रत्ययों का मुझे ज्ञान हो रहा है वो प्रत्यय अपने मूल रूप जहाँ से उत्पन्न हो रहे हैं या जिसके माध्यम से मुझे मिल रहे हैं उसके अनुसार होने चाहिए। अगर वो उसके अनुसार हैं तो वो सत हैं, अन्यथा वो सत नहीं है। तीसरी सत्ता उन्होंने बताई है कि वो पर्याप्त है या अपर्याप्त है। मतलब जो प्रत्यय हैं वो जिस भी सत्ता से आ रहे हैं, वो कौन सी सत्ता है? लोग कहते हैं कि उसको द्रव्य कह सकते हैं, लेकिन मैं उसे द्रव्य नाम निश्चित रूप से नहीं दूँगा। वो कुछ है सत्ता जिससे मुझे प्रत्यय मिल रहा है, लेकिन वो सत्ता कौन सी है ये मैं नहीं जानता। वो कोई मूल सत्ता है जिससे प्रत्यय की उत्पत्ति होती है। अब ये प्रत्यय अगर उस मूल सत्ता को पूरी तरीके से हमारे सामने आता है, मतलब उसके प्रतिनिधि हैं, सही प्रतिनिधि हैं, तब तो मैं ये कहूँगी, ये कह सकते हैं कि ये ज्ञान यथार्थ है, अन्यथा ये ज्ञान यथार्थ नहीं है। ये ज्ञान पर्याप्त है, अन्यथा ये ज्ञान पर्याप्त नहीं है। तो पर्याप्तता और अपर्याप्तता वो तीसरा आधार है जिस पर ज्ञान की वैधता टिकी है। अब जॉन लॉक ने ज्ञान की कुछ सीमाएँ भी बताई हैं और ये सीमाएँ उन्होंने आ, तीन आधारों पर तय करी है कि इसके आधार पर हम ये कहेंगे कि ज्ञान की सीमाएँ, जैसे स्रोत, ज्ञान का स्रोत क्या है? मानव के लिए या ज्ञाता के लिए ज्ञान का स्रोत है संवेदन या स्वयं संवेदन। केवल इन्हीं दोनों के आधार पर वो जान पाता है कि ज्ञान क्या है, इसलिए वो कभी भी मूल सत्ता का वास्तविक ज्ञान नहीं प्राप्त कर सकता या संपूर्ण ज्ञान नहीं प्राप्त कर सकता, क्योंकि वो जानता है प्रत्ययों को और प्रत्यय मूल सत्ता से आते हैं। तो हमारा ज्ञान इस आधार पर सीमित हो गया, क्योंकि सिर्फ़ दो ही आधार है जिनके बेस पर या उन्हीं के आधार पर हमको ज्ञान होता है। दूसरा है उत्पत्ति की दृष्टि से। उत्पत्ति की दृष्टि में भी लॉक यही कहते हैं कि संवेदन और दो संवेदन और स्वयं संवेदन, ये केवल दो ही चीजें हैं जिससे ज्ञान उत्पन्न होता है, इसके अलावा कोई तीसरा स्रोत नहीं बताया। और ये जो संवेदन और स्वयं संवेदन है ये मिलके अनुभव के माध्यम से ही हमको ज्ञान होता है, जैसे जॉन लॉक कहता है। तो उत्पत्ति, ज्ञान की उत्पत्ति भी इससे होती है। वो कहते हैं कि बुद्धि से ज्ञान की उत्पत्ति नहीं होती, जैसा बुद्धिवादी मानते हैं कि बुद्धि का काम तो है ज्ञान को रेगुलेट करना, बुद्धि अगर ज्ञान पैदा करे, इसका समर्थन जॉन लॉक नहीं करता। तीसरा, निश्चयात्मकता की दृष्टि से कि कौन सा ज्ञान निश्चित है, कौन सा ज्ञान निश्चित नहीं, ये भी ज्ञान की एक सीमा है। तो जॉन लॉक कहते हैं कि प्रातिभ ज्ञान वो तो निश्चित है क्योंकि वो साक्षात होता है, लेकिन इसके अलावा संवेदनात्मक ज्ञान और निर्देशनात्मक ज्ञान भी काफी हद तक वास्तविक नहीं होता या हम ये कह सकते हैं यथार्थ नहीं होता। तो ये तीन ऐसी हम ये कह सकते हैं सीमाएँ हैं जो मानव के संपूर्ण ज्ञान प्राप्ति में बाधा है, क्योंकि यहाँ तक ही व्यक्ति जान सकता है या और जानने की कोशिश करेगा तो कुछ चीजें हैं, कुछ बाधाएँ हैं जिसकी वजह से वो नहीं जान पाता। अब लॉक ने अपने दर्शन में द्रव्य को परिभाषित करते समय कुछ ऐसे लूप होल छोड़ दी, या हम ये कह सकते हैं लूप होल मतलब कुछ ऐसी कमियाँ छोड़ दी जिसकी वजह से वो बता नहीं पाया कि द्रव्य एग्जैक्ट में है क्या। अगर वो द्रव्य को सही से डिफाइन कर देता तो उसके सामने इस तरीके के मसले नहीं आते कि उसका ज्ञान सीमित हो जाता। या ये बात काफी हद तक सही भी है कि मानव को संपूर्ण ज्ञान नहीं है, लेकिन लॉक ने द्रव्य की परिभाषा कुछ इस तरीके से दी है कि उसके दर्शन में हमको कहीं-कहीं असंगति दिखाई देती है। तो लॉक के हिसाब से द्रव्य क्या है, द्रव्य के गुण क्या है, इनको हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। Thanks.